नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. Vrishabh Rashi वालों, आपके राशि के स्वामी शुक्र जो अभी तक आपके लग्न में विराजमान थे, यानी अपने ही घर में शुक्रदेव बैठे हुए थे पूरे चार महीने से, और आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां भी आई। लेकिन अब वृषभराशि वालों, आपके द्वितीय भाव में शुक्रदेव का गोचर होगा। द्वितीय भाव जिसे हम धन का भाव कहते हैं, आपके परिवार का भाव कहते हैं। अब शुक्रदेव जब यहाँ आएंगे तो उनको साथ मिलेगा राहु का। अब राहु देव यहाँ पर हैं। पारिवारिक जीवन में क्या इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके धन के मामलों में इस परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम यही आपसे साझा करेंगे। दूसरी तरफ एक अगस्त को जब अपनी राशि मिथुन राशि में जाएंगे, यानी अपनी राशि से निकलकर शुक्रदेव मिथुन राशि में जाएंगे और यहाँ पर एक सितंबर तक रहेंगे, तब शुक्र के मिथुन राशि में प्रवेश करने से समसप्तक योग बनेगा। शुक्रदेव चार महीने से Vrishabh Rashi में थे और शुक्रदेव का ये राशि परिवर्तन देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में होंगे केतु के साथ, और जब शुक्रदेव मिथुन राशि में आएंगे तो इनको साथ मिलेगा राहु और बुध का। हालांकि बुध देव दो अगस्त को राशि परिवर्तन कर सूर्य के साथ आ जाएंगे, लेकिन धनु राशि में गुरु के साथ केतु रहने के कारण एक दूसरे से सातवें घर में हर एक ग्रह की दृष्टि है। अब शुक्रदेव पूरे एक महीने तक मिथुन राशि में रहेंगे राहु के साथ और बृहस्पति शुक्र का समसप्तक योग बनेगा। अब ऐसे में आप वृषभराशि वालों, आपके जीवन पर आपको क्या प्रभाव पड़ेगा? पहली खुशखबरी तो ये है कि धन लाभ होगा। धन के मामलों में आप लकी रहेंगे क्योंकि धन भाव में शुक्रदेव के आने से एक बार फिर से आपकी खुशियां लौट आएगी, क्योंकि आपका जो वाणी है वो प्रभावशाली होगा। लोग अब आपको सुनना पसंद करेंगे। आपके धन में आकस्मिक रूप से वृद्धि होगी, यानी अगर आप कर्जों में परेशान हैं तो कर्ज से मुक्त होने के भी योग बन रहे हैं, और जो अभी तक आपके खर्च हो रहे थे अनावश्यक रूप से, वो भी समाप्त होंगे। कहने का तात्पर्य है आपकी वाणी का वेट बढ़ेगा और आप अपनी वाणी के दम पर बड़े से बड़े कार्य को आसानी से पूरे कर लेंगे। जीवन में भौतिक सुख सुविधाएं भी बढ़ेंगी। और दूसरी तरफ वृषभ वालों, आपके राशि के स्वामी जब धन भाव में आएंगे तब आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत अच्छा होगा। फाइनेंशियल जो कंडीशन है वो खूबसूरत होगा। आपके अंदर बहुत सारे आइडियाज़ आएंगे और उसको आप सिर्फ सपने में नहीं बल्कि ज़मीनी हकीकत पे भी लाते दिखेंगे। और ख़ासकर अगर आप लव लाइफ में हैं तो ये शुक्र आपके जीवन में खुशियों को घोल रहे हैं। दूसरी तरफ आपके रिश्तों में मधुरता आएगी। अभी तक जो तनाव चल रहा था आपके रिश्तों में, वो समाप्त होगा। द्वितीय भाव में शुक्र राहु एक साथ आकस्मिक धन लाभ तो कराएंगे ही, पारिवारिक जीवन में भी सुधार आएगा। अब आप परिवार के लोगों के साथ वक्त बिताना पसंद करेंगे। आप लोगों में जो प्रेम है वो बढ़ेगा और आपके अंदर जो भी चल, चीज़ें चल रही है एक दूसरे से शेयर कर पाएंगे। आपकी वाणी में मिठास आएगा, आपका व्यक्तित्व आकर्षक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर से आपके एक बहुत अच्छे खूबसूरत सा समय का शुरुआत होता है। सौंदर्य के कारक शुक्र आपके राशि के स्वामी हैं, यानी आप खुद को खूबसूरत दिखाने के लिए इस दौरान बहुत सजेंगे संवरेंगे, सलीके से रहेंगे, थोड़े खर्च भी होंगे, लेकिन इस दौरान आप धन तो आएगा पर ज़्यादा खर्च ना करें। और एक बात का ध्यान रखिएगा, राहु जहाँ भी बैठ जाते हैं उस चीज़ को आपको करने से बचना चाहिए। जैसे कि राहु धन भाव में है, तो जब धन भाव में राहु हैं तो कर्ज लेने और देने दोनों से ही बचिए, नहीं तो क्योंकि यहाँ पर राहु देव विराजमान है, आपके पैसे फंसेंगे, डूबेंगे, थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो आकस्मिक रूप से धन आएगा, लेकिन आकस्मिक रूप से खर्च भी करवाएगा राहु, तो इसके लिए तैयार रहिए। लेकिन फिर भी आप कुल मिलाकर आपकी जो बैंक बैलेंस है वो बढ़ेंगे, आपके लिए बहुत अच्छा वक्त है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आप शुक्रवार के दिन कनकधारा स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।